नमस्कार किसान साथियों, एक बार फिर से स्वागत है आपका हमारे YouTube channel agritech rishi में। तो किसान साथियों, आज हम बात करने वाले हैं गेहूं के अंदर ईली या घुन की जो प्रॉब्लम होती है उसके लिए क्या करें, उसके हम आपको जैविक तरीके बताने वाले हैं, ताकि जो गेहूं में ये प्रॉब्लम आती है बार बार घुन पड़ने की, ईली पड़ने की, उस प्रॉब्लम से निजात पाने के लिए देसी नुस्खे जो जैविक तरीके हैं वो हमको आपको बताते हैं। तो किसान साथियों, मैं आपको बताना चाहता हूँ कि भंडारण करने से पहले आप गेहूँ को अच्छी तरीके से धूप में सुखा ले दो तीन दिन। दो तीन दिन सुखाने के बाद में उनको अच्छे छायादार रूम के अंदर रख ले, कमरे के अंदर हवादार कमरा होना चाहिए ताकि उसमें हवा लग जाए। गरम को अगर आप गरम गरम गेहूं को भी अगर उसके अंदर भंडारण में डालते हैं, जो खोटी वगैरह जो रखते हैं आप उसके अंदर डालते हैं, तो उसमें भी ये प्रॉब्लम आ जाती है घुन पड़ने की। तो उनको ठंडा होने दे एक रात और फिर अपना जो भंडारण है उसके अंदर आप रख सकते हो। तो किसान साथियों, भंडारण करने के बाद में हम आपको बताते हैं देसी नुस्खे। तो आप जो है सल्फास की जो गोलियाँ आती है वो जहर की जो कभी नहीं डाले गेहूं के अंदर, उससे प्रॉब्लम हो सकती है, क्योंकि हम आटा पिस पिसाने जाते हैं तब वो भी पिस सकती है उसके अंदर। तो जहर कभी नहीं डाले, उसके लिए हम आपको जैविक तरीके बताते हैं, वही आप अपनाएं। तो उसके लिए आप अपनी जो खोटी जो आपका भंडारण है उसके अंदर जो चूना होता है, चूना जो चूना चूने की जो डली आती है मोटी, वो डली खरीद ले बाज़ार से, वो मिल जाएगी आपको। उसकी छोटी छोटी पूड़ियाँ बना ले कपड़े के अंदर, छोटे छोटे कपड़े को फाड़ कर छोटी छोटी पूड़ियाँ बनाकर और उसको डाल दे उसके अंदर, नीचे डाल दे, फिर गेहूं डाल दे, फिर डाल दे और फिर उसको ऊपर डाल दे, आपको ये प्रॉब्लम कभी नहीं आएगी। साथियों, जो चूना होता है वो गेहूं की जो नमी भी रह जाती है उसके अंदर, तो उसको भी वो सोख लेता है। और अगर ये बाई चांस पिस भी जाए आट चक्की के अंदर तो भी कोई प्रॉब्लम नहीं आती, कोई नुकसान नहीं देता। तो ये बहुत फ़ायदेमंद है, इससे दोनों पर तरीक़ा से फ़ायदा होगा, आपको ईली भी नहीं पड़ेगी और ये गेहूं की नमी को भी सोख लेगा। तो ये बहुत अच्छा उपाय है चूना डालने का। उसके सिवा आप नीम की पत्तियों का या टहनियाँ जो भी होती है सूखी, या तो नीम की टहनियाँ ले लो सूखी, या अगर आपके पास नीम की पत्तियाँ हैं उनको सुखा लो और फिर वो गेहूं के अंदर डाल दो, उससे भी आपको ये प्रॉब्लम नहीं आएगी ईली की। उसके सिवा तीसरा उपाय है जो अपने आती है लौंग, लौंग डाल दो नीचे, चार पांच लौंग नीचे डाल दो, फिर गेहूं डाल दो, फिर चार पांच लौंग डाल दो, फिर गेहूं डाल दो भंडारण के अंदर, तो ये प्रॉब्लम भी नहीं आएगी। तो चार नंबर का उपाय है किसान साथियों, जो अपनी माचिस की तिल्लियाँ आती है उनके अंदर फास्फोरस रहता है, फास्फोरस की वजह से भी जो इल्लियाँ जो होती है, कीड़े होते हैं, वो पास नहीं आते बिल्कुल भी, तो आप वो भी डाल सकते हो उसके अंदर। गेहूं का भंडारण करने से पहले नीचे जो अपनी जो खोटी वगैरह जो भी होती है उसके अंदर पहले माचिस की तीलियाँ डाल दो पाँच सात, फिर उसके बाद में गेहूं का भंडारण कर दो, फिर वो डाल दो, फिर वो माचिस की तिलियाँ डाल दो, इस प्रकार से ऊपर नीचे ऊपर नीचे करके इनको डाल दीजिए, फिर भी ये प्रॉब्लम कभी नहीं आएगी। जो इल्ली की जो प्रॉब्लम होती है बहुत ज़्यादा बढ़ जाती है। अगर आप जो भंडारण करते हो उसके अंदर अगर आपका जो बरसात वगैरह से इनसे जो सीम वगैरह आ जाती है उससे भी ये प्रॉब्लम हो जाती है। तो आप इसके लिए थैली का भी उपयोग कर सकते हो। जो अपनी खोटी होती है उसके अंदर पहले थैली भी बिछा दो एक, थैली की वजह से वो जो सीम वगैरह जो आती है उसके अंदर वो नहीं आएगी और ये आपको प्रॉब्लम नहीं आएगी और आप ये उपचार कर सकते हो। तो किसान साथियों, खेती से जुड़ी हुई ऐसी ही जानकारी पाने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें, लाइक शेयर एंड comment ज़रूर करें, बेल आइकन को दबाना ना भूलें ताकि हर प्रकार का नोटिफिकेशन खेती से जुड़ा हुआ आपके पास सबसे पहले पहुंचे।